सो गाइस, आज की वीडियो में बताने वाला आपको रेफ्रिजरेटर अगर आप ले लेते हो तो उसमें light bill बहुत ज़्यादा आता है। ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है सारे कस्टमर का और आपका भी शायद होता होगा। बट हम light bill कैसे कम कर सकते हो उसके बारे में आपको बताने वाला 2 से 3 ट्रिक ऐसे बताऊंगा जो light bill कम, सिंगल डोर है या डबल डोर है या फिर साइड बाई साइड बड़े फ्रिज होते हैं तो कन्फ्यूजन होता है कि light bill बहुत ज़्यादा आ रहा है, उसको हम बंद कर दें या कभी जब हमें चालू ठंडा करना है तभी चालू करें, उसका टेम्परेचर कम कर दें।
आपके घर में अगर कर सकते हो।
ये बहुत सारे लोग करते हैं। ट्रिक नंबर 1 से बताऊँ आपको सबसे पहले करना क्या चाहिए। सब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि अगर फ्रिज का जो कैपेसिटी अगर 200 लीटर का फ्रिज ले लेते हैं तो उसमें करते क्या है, 200 लीटर से उसमें ज़्यादा सामान भर देते हैं, बहुत ही ठूस ठूस के भर देते हैं सामान। वो चीज़ नहीं करना चाहिए आपको। अगर वो करते हैं तो कंप्रेसर में लोड ज़्यादा पड़ता है और गैस ज़्यादा प्रोवाइड करनी पड़ती है, कूलिंग ज़्यादा देना पड़ता है, जिससे light bill जो है ज़्यादा आता है। सो गाइस, अगर दूसरी ट्रिक की बात करूँ, दूसरी ट्रिक में आपको करना क्या होता है, कभी भी जब फ्रिज आप चालू करते हैं तो हमेशा ये मत करिए कि कभी उसको बंद करें चालू करें बंद करें चालू करें। तो चालू बंद करते हो आप कभी भी जब आपको लगता है कि 2 घंटे चालू करना 3 घंटे चालू करना, तो होता है क्या कंप्रेसर में लोड ज़्यादा पड़ता है। अब कंप्रेसर में लोड ज़्यादा पड़ेगा तो होता क्या है कि कंप्रेसर जब बंद होगा उसका जो एम्पियर लेवल होता है, मीन्स उसका जो करंट लेवल होता है वो कम ज़्यादा होता रहता है। अभी जो जितने भी स्मार्ट टाइप के आ रहे हैं रेफ्रिजरेटर उसमें देखेंगे तो आपको बंद करने की जरूरत नहीं। मैं तो कहूँगा 24 घंटे ही चालू रखें। अगर 24 घंटे भी चालू रखें आप फ्रिज को और वही आप 2 से 4 घंटा भी यूज करते हैं, दोनों का सेम light bill आने वाला है। रीजन क्योंकि अगर एक टेम्परेचर पर रखोगे जो भी सामान आप अंदर रखा होगा वो उसका टेम्परेचर मेंटेन कर लेगा, उसके बाद कंप्रेसर केवल नॉर्मल वर्क करता है, नॉर्मल ठंडा करता है केवल। तो वो चीज़ करना होता है। जो बोलते हैं कि 24 घंटा नहीं चालू करना होता है वो गलत है। उसका टेम्परेचर आप कम करके रखिए, नॉर्मल यूज कर सकते हैं। आपको ये करना चाहिए और ना कि चालू बंद चालू बंद कर। चालू बंद करने से light bill ज़्यादा आता है। तीसरी ट्रिक ये है कि टेम्परेचर होता है, हम लोग क्या होता है ना, कभी रोज़ कभी टेम्परेचर ज़्यादा कर देते कभी कम कर देते। जो नॉब होता है या टेम्परेचर बटन्स होती हैं, हम वहाँ से टेम्परेचर ज़्यादा कम करते रहते हैं। वो चीज़ आपको रेगुलर नहीं करनी चाहिए। अगर आपको लगता है कुछ चीज़ ऐसी रखी है जो हमें जल्दी करना है चिल्ड, तो कर लीजिए, बाकी रेगुलर वो चीज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर वो रेगुलर करते हो और गलती से भूल जाते हो तो वो उसी टेम्परेचर पर रहता है, आपको पता चल जाता है उसमें बहुत जल्दी बर्फ़ जम रही है, बहुत जल्दी आइस बन रहा है। तो ये प्रॉब्लम फेस होती है जिससे light bill ज़्यादा आता है। टेम्परेचर रखना आपको नॉर्मल, अगर सीजन है, लगता है गर्मी है या सर्दी है, जो भी मेन सीजन है, तो उसके हिसाब से आप रख दीजिए, चीज़ वहाँ से इफेक्ट पड़ती है अपने रेफ्रिजरेटर में। तो गाइस वो चीज़ भी नहीं करना आपको, ये बहुत इफेक्ट करता है आपके light bill बढ़ाने में। सो गाइस ये 3 ट्रिक होती हैं जो आपके light bill को सेविंग कर सकती हैं। सो गाइस इस वीडियो में कुछ नहीं था, मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you.